इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Contiflo D Capsule दो दवाओं से मिलकर बना है जो पुरुषों में बढ़े हुए प्रोस्टेट ग्लैंड के इलाज के लिए अलग अलग तरीकों से काम करते हैं। यह पेशाब करने में कठिनाई या अधिक बार शौचालय जाने की आवश्यकता जैसे लक्षणों को दूर करने में मदद करता है। इसका उपयोग प्रोस्टेट कैंसर को रोकने के लिए नहीं किया जाता है। Contiflo D Capsule भोजन के साथ या बिना भोजन किए लिया जा सकता है, लेकिन इसे प्रत्येक दिन एक ही समय पर लिया जाना चाहिए। आपका डॉक्टर आपके लिए सबसे उपयुक्त खुराक लिखेगा। सबसे अधिक लाभ पाने के लिए और अपने लक्षणों का प्रभावी ढंग से इलाज करने के लिए आपको खुराक लेने से नहीं चूकना चाहिए, भले ही आप अच्छा महसूस करें। लक्षणों में सुधार देखने में चार सप्ताह तक का समय लग सकता है, लेकिन उन्हें नियमित रूप से लेते रहें। अपने चिकित्सक को बताएं कि क्या आपके लक्षणों में चार सप्ताह के बाद भी सुधार नहीं होता है या यदि वे खराब हो जाते हैं। इस दवा के सबसे आम Side effects में नपुंसकता, कामेच्छा में कमी, स्तन दर्द और स्खलन विकार शामिल हैं। यदि ये दुष्प्रभाव आपको चिंतित करते हैं या समाप्त नहीं होते हैं तो सलाह के लिए अपने डॉक्टर से संपर्क करें। आपको चक्कर या नींद भी आ सकती है। जब आप पहली बार इस दवा को लेना शुरू करते हैं तो ये जोखिम अधिक होते हैं। याद रखें, आपके डॉक्टर ने आपको यह दवा इसलिए दी है क्योंकि लाभ साइड इफेक्ट के जोखिम से अधिक हैं। Contiflo D Capsule महिलाओं या बच्चों को नहीं लेना चाहिए। इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या आपको निम्न रक्तचाप या लीवर या किडनी की बीमारी है। यह दवा उपयुक्त नहीं हो सकती है। यह अन्य दवाओं को भी प्रभावित या प्रभावित कर सकता है। तो अपने डॉक्टर को बताएं कि आप अन्य सभी दवाएं ले रहे हैं। यदि आपका साथी गर्भवती है या हो सकता है तो आपको सेक्स के दौरान कॉन्डोम पहनने की सलाह दी जा सकती है। आपका डॉक्टर आपके रक्तचाप की बार बार जांच करवाने की सलाह दे सकता है। शराब पीने से बचें क्योंकि इससे इस दवा के साथ अत्यधिक चक्कर आ सकते हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।